नमस्कार, Live Hindustan देख रहे हैं आप सभी। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी राजपूत। इन दिनों सोने को बेशुमार प्यार मिल रहा है। सोने की डिमांड में भी अचानक बढ़ोतरी आई है, लेकिन ये जो बढ़ोतरी है वो शादियों के सीजन के चलते नहीं आई है, बल्कि इसका सीधा कनेक्शन 2000 रुपए के नोट बैन होने से जुड़ा है। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि 2000 रुपए के नोट जो बैन हुए हैं उसके बाद से सोने की डिमांड कैसे बढ़ गई और क्या इसकी वजह से सोने का जो दाम है वो भी बढ़ रहे हैं। सबसे बड़ा सवाल ये कि 2000 रुपए के नोट बैन होने का भारत की अर्थव्यवस्था पर क्या असर पड़ेगा। अगर सोना महँगा हुआ है तो क्या आने वाले समय में महँगाई और भी ज्यादा बढ़ सकती है? तमाम सवाल हैं और इन सवालों के आज जवाब हम जानेंगे। हमारे साथ इस समय इकोनॉमी एक्सपर्ट भी जुड़े हुए हैं, लेकिन सबसे पहले एक रिपोर्ट देखिए आप।
सरकार ने 2000 के गुलाबी नोटों को सर्कुलेशन से बाहर कर दिया है। ऐसे में जिनके पास 2000 के नोट पड़े हैं वो इन्हें बैंक में जाकर 23 मई से बदलवा सकते हैं। लेकिन 2000 के नोट सर्कुलेशन से आउट होने पर लोग इसके निपटारे के लिए अलग अलग पैंतरे अपना रहे हैं। जब से नोटों का सर्कुलेशन बंद हुआ है, सोना खरीदने वालों की डिमांड में उछाल देखने को मिला है। नोटबंदी के बाद ये माना जा रहा है कि अपने 2000 के नोट को खपाने के लिए लोग सोना खरीद रहे हैं, जिसके चलते सोने के दाम में भी काफ़ी उछाल देखने को मिला। सुनारों में भी सोने खरीदने पर 50 से 10 फीसदी प्रीमियम लेना शुरू कर दिया है। जो लोग 2000 के नोट से सोना खरीद रहे हैं, उनसे सुनार खरीद पर 50 से 10 फीसदी एक्स्ट्रा चार्ज वसूल कर रहे हैं। उधर एक बड़ा फैक्ट ये भी है कि Germany में मंदी का असर भारत पर भी पड़ सकता है। यूरोप की सबसे बड़ी और विश्व की चौथी बड़ी अर्थव्यवस्था Germany में मंदी आ गई है। भारत से Germany को बॉयलर, मशीनरी और मैकेनिकल उपकरण, इलेक्ट्रिकल मशीनरी और उपकरण, परमाणु रिएक्टर, साउंड रिकॉर्डर और कार्बनाइक रसायन भेजा जाता है। ऐसे में सिर्फ Germany में मंदी आने से भारत के वाणिज्यिक निर्यात की वृद्धि पर बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, लेकिन फिर भी ये संभावना है कि Germany की मंदी का असर भारत पर पड़ सकता है।
और इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अर्थशास्त्री आकाश जिंदल जी। आकाश जी, स्वागत है आपका Live Hindustan पर।
धन्यवाद पल्लवी जी।
सबसे बड़ा सवाल आजकल सबके मन में ये उठ रहा है कि 2000 रुपए के नोट बैन हुए हैं, उसके बाद से क्या असर पड़ेगा। और इस बीच अब खबर आ रही है कि सोने की डिमांड में बढ़ोतरी हुई है। तो सबसे पहले तो हम आपसे यही समझेंगे कि 2000 के नोट बैन होने का असर सोने पर कैसे पड़ रहा है।
देखिए, दो हजार रुपये का नोट सर्कुलेशन से पुल आउट किया गया है, सर्कुलेशन से विड्रॉ किया है। अब इसका मतलब क्या है? जो शरीफ और ईमानदार आदमी है उसको किसी तरह की घबराहट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसके लिए प्रोविज़न ये है कि वो कितनी भी करेंसी जाके बैंक अकाउंट में जमा कर सकता है।
प्रॉब्लम किसको है? प्रॉब्लम उसको है और उसको आनी भी चाहिए थी जिसके पास ब्लैक मनी है, जिसके पास करप्शन का पैसा है। अब जिसके पास ब्लैक मनी है, जिसके पास करप्शन का पैसा है, जिसे हम अनअकाउंटेड मनी कह सकते हैं, वो कैसे बैंक में जाएगा? बैंक में तो पैन कार्ड है, आधार कार्ड है। बैंक आपसे सोर्स ऑफ फंड्स माँगता है कि भाई साहब पैसा आया कहाँ से। अब आप अगर बैंक में जमा करेंगे अनअकाउंटेड मनी, दो नंबर का पैसा, इनकम टैक्स के पास, ईडी के पास आपकी खबर पहुँच जाएगी। तो ऐसे लोग क्या कर रहे हैं, इनमें से कुछ लोग भागे भागे दौड़ रहे हैं और सोना खरीद रहे हैं। तो जाहिर सी बात है किसी भी चीज़ की डिमांड बढ़ेगी तो उसका दाम बढ़ जाएगा। तो एक तो ये कारण है कि जिन लोगों के पास अनअकाउंटेड मनी है वो उसको पार्क करने के लिए सोने के पीछे जा रहे हैं, जो ब्लैक मनी वाले लोग हैं। हालाँकि ये सब गलत है, ब्लैक मनी, करप्शन दोनों चीज़ें बिल्कुल गलत हैं, होनी नहीं चाहिए। अब इसमें क्या है, मैंने तो पहले भी सजेशन दी है कि इनकम टैक्स और ईडी को ऐसे लोगों को ट्रैक करना चाहिए और उनके अगेंस्ट एक्शन लेना चाहिए। दूसरा जो है, सोने के दाम क्यों बढ़ रहे हैं? ग्लोबल रीजंस की वजह से, क्योंकि गोल्ड जो है सिर्फ डोमेस्टिक रीजन नहीं होते, एक ग्लोबल कमोडिटी है। हुआ क्या है, रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से अमेरिका में रेट ऑफ इंटरेस्ट लगातार बढ़ते रहे, क्योंकि अमेरिका में इन्फ्लेशन बढ़ी, उसको काउंटर करने के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाए गए। उसके अलावा अमेरिका में क्या हुआ, दो एक बैंक्स के साथ दिक्कत आई, यूरोप में एक बैंक्स के साथ दिक्कत आई, यानी इकोनॉमी जो है स्लो डाउन और रिसेशन के बीच कहीं झूल रही है। अब तो Germany की इकोनॉमी भी हम टेक्निकली कह सकते हैं रिसेशन में चली गई है, क्योंकि दो क्वार्टर्स लगातार नेगेटिव जीडीपी ग्रोथ है। तो जब ग्लोबल इकोनॉमी में इस तरह की घबराहट का माहौल फैला हुआ है, ऐसे में सोने की तरफ लोगों का रुझान ज़्यादा होता है।
इसमें दो चीज़ें हैं। Germany का रिसेशन का आपने यहाँ पर जिक्र किया, क्या उसका भी कनेक्शन सोने के दामों से जुड़ा हुआ है? Germany के रिसेशन के बारे में हम बात करें और Germany में जो रिसेशन इस समय दिख रहा है या चल रहा है, उसका इंडिया की इकोनॉमी पर किस तरीके से इफेक्ट पड़ेगा?
देखिए, सबसे पहले तो Germany का जो रिसेशन है, जाहिर सी बात है सोने पे जो है उसका भी असर पड़ेगा, क्योंकि ये recession all of a sudden नहीं आया है। पिछले दो क्वार्टर से उनकी इकोनॉमी यानी जीडीपी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है।
जी।
लास्ट क्वार्टर ऑफ 2022 और अभी का जो है फर्स्ट क्वार्टर, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ रिफ्लेक्ट होती आई है। हाँ, ये अभी वाले क्वार्टर के जो जीडीपी का रिजल्ट्स है उनके अभी आए हैं। अब रहा कि दुनिया की बाकी इकोनॉमीज और हिंदुस्तान पे उसका असर। देखिए, आज की तारीख में क्या है, ग्लोबलाइजेशन का ज़माना है, दुनिया की सारी कंट्रीज़ की इकोनॉमी आपस में कहीं ना कहीं इंटरकनेक्टेड है।
जी।
तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ असर तो हिंदुस्तान में पड़ेगा, क्योंकि हमने पहले देखा अमेरिका जैसी इकोनॉमी लास्ट ईयर दो क्वार्टर्स में जीडीपी ग्रोथ नेगेटिव में रही। अब Germany, अमेरिका सबसे बड़ी इकोनॉमी है दुनिया की, Germany यूरोप की सबसे बड़ी इकोनॉमी है और दुनिया की फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है। जब इतनी बड़ी इकोनॉमीज पे दिक्कत आएगी तो बाकी इकोनॉमीज तो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट होंगी होंगी, तो हिंदुस्तान पे भी कुछ ना कुछ इस इम्पैक्ट उसका पड़ेगा। बट स्टिल मैं ये कहना चाहूँगा, हिंदुस्तान की इकोनॉमी अभी भी कंपैरेटिवली बहुत अच्छी चल रही है। आज की तारीख में मेरी ऑर्गेनाइजेशन आकाश डॉट इन का मानना है कि we are the fastest growing economy amongst major economies. आप एक तरफ देखिए यूएस जैसी इकोनॉमी, यूएस को तो रोल मॉडल इकोनॉमी माना जाता है, अमेरिका को, कितना बड़ा देश, कितनी बड़ी economy. Germany fourth biggest economy, ये दिक्कत में चल रही है। चाइना हमने देखा दिसंबर 2022 में कोविड के कारण क्या हाल था। तो एक तरफ तो होगी बड़ी इकोनॉमीज, अब आ जाइए छोटी इकोनॉमीज। पाकिस्तान हमारा पड़ोसी मुल्क, एक एक किलो आटे के लिए सड़कों पे खूनी जंग हो रही है। श्रीलंका लास्ट ईयर क्या हालत थी उनकी इकोनॉमी की, अब भी हालात ज़्यादा सुधरे नहीं है। सारे हिंदुस्तान ने जो है तमाम टीवी चैनल पे देखा, मैं ज़्यादातर शोज़ का हिस्सा था। तो आप देखिए एक तरफ बड़ी इकोनॉमीज़ का क्या हाल है, एक तरफ छोटी इकोनॉमीज़ का क्या हाल है। उसके बीच में हिंदुस्तान ने अपने आप को अभी भी अच्छे से मेंटेन किया और अभी भी हम छः परसेंट के आसपास की जीडीपी ग्रोथ चेज कर रहे हैं। फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑलरेडी हम बन चुके हैं और 2027 तक we are expected to be the third biggest economy. Further by 2035 we are expected to be a 10 trillion US dollar economy. और अभी देखिए हिंदुस्तान की इकोनॉमी के रिजल्ट्स आप देखिए, GST collection, we had a whopping wonderful record breaking GST collection 1.87 lakh crore. तो हिंदुस्तान की इकोनॉमी अच्छी चल रही है, हालांकि उनका भी असर हम पे पड़ेगा कुछ, but still we are doing much much better than them.
ठीक है, अब वापस हम 2000 के नोट पर अगर आते हैं तो अभी अर्थव्यवस्था वाकई में बहुत अच्छी चल रही है जैसा आप भी बता रहे हैं। तो 2000 नोट अचानक से बैन किया गया या सर्कुलेशन से बाहर कर दिया गया, तो इसका कितना असर पड़ने वाला है इकोनॉमी पे? कुछ तो असर इसका पड़ेगा। सोने के बारे में हम बात कर रहे थे, हम उसी से शुरुआत कर रहे थे, तो सोने के दाम अभी भी पंद्रह फीसदी बढ़ गए हैं, पंद्रह से बीस फीसदी, तो तीस सितंबर तक कहाँ तक जाएंगे दाम, और बढ़ेंगे या स्थिर हो जाएंगे? इकोनॉमी के बारे में बात करें तो तीस सितंबर तक इकोनॉमी को कहाँ देख रहे हैं आप?
देखिए, जो सोने के दामों में इसकी वजह से फ़र्क आना था 2000 के नोट विड्रॉल की वजह से, वो तो आ गया, बिकॉज वो तो नी जर्क रिएक्शन था, उसी टाइम रिफ्लेक्ट हो गया। लोगों को पता है कि ये पॉलिसी बन गई है 2000 का नोट, अब हमें कहीं ना कहीं इसको एक्सचेंज करना पड़ेगा, इसके साथ हम कंटिन्यू नहीं कर सकते। rbi अपनी जगह क्लियर है। अब बाकी कारण है जिसकी वजह से हम इकोनॉमी की तरफ देख सकते हैं। Germany का रिसेशन जो अभी जाके सामने है उसका कुछ इम्पैक्ट आएगा हमारे ऊपर। बट हिंदुस्तान में क्या है, कंजम्पशन और डिमांड जो है वो हमारी इकोनॉमी को चला रही है। Great Indian consumption theory, great Indian demand वो जो है चल रही है। लोग आज जो है, जो हमने कोरोना में रुक गया था, लोग आज अपने परिवारों के साथ रेस्टोरेंट में जा रहे हैं, दो हज़ार तीन हज़ार रुपये का डिनर कर रहे हैं। लोग जो हैं शॉपिंग करने जा रहे हैं, दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये खर्च कर रहे हैं। तो वो चीज़ चीज़ है। अभी गर्मियों में there are many people who are planning out to go for holidays. Economy कब चलती है? इकोनॉमी तब नहीं चलती जब आप आटा दाल दूध लेते हैं, वो तो हर घर के लिए चाहिए, मेरे घर के लिए भी, आपके घर के लिए। इकोनॉमी तब चलती है जब आप इस शूट के बाद जाएं और दस हज़ार की शॉपिंग करें।
जब आप रेस्टोरेंट में अपने परिवार के साथ जाएं, तीन हज़ार रुपये का जो खाना खाएं, तो वो इकोनॉमी जो है वो चलाता है। या कोई नई गाड़ी परचेज करता है, कोई दस लाख की बारह लाख की नई गाड़ी परचेज करता है, इवन कोई यंगस्टर अस्सी हज़ार की नई बाइक लेता है तो इकोनॉमी चलती है। बिकॉज उससे क्या होता है, एक बाइक भी एक यंगस्टर खरीदता है, उससे कम से कम दस हज़ार लोगों को रोजगार मिलता है। Somebody would supply tyre, somebody would supply lamp, somebody would insure it, somebody would finance it. Similarly एक नई गाड़ी परचेज होती है, बीस हज़ार लोगों को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रोजगार मिलता है। तो वो जो ग्रेट कंजम्पशन और डिमांड है वो अभी हिंदुस्तान में वापस आ चुकी है। तो वो इकोनॉमी को हमारी चला रहा है, वो इकोनॉमी को स्ट्रेंथ दे रहा है। फिर हमारा स्टार्टअप इकोसिस्टम, आज मैं अमेरिकन चैनल्स पे शोज़ करता हूँ, अमेरिका में अपने मित्रों से बात करता हूँ, हमारे स्टार्टअप्स की बहुत इज्जत है। बहुत से स्टार्टअप्स जो है हमारे यूनिकॉर्न बन रहे हैं। आज तो हमें लैंड ऑफ स्टार्टअप्स कहा जा रहा है। तो मैं ये कहूँगा प्रधानमंत्री narendra modi साहब के टैलेंटेड गाइडेंस, प्रधानमंत्री narendra modi साहब की विजनरी गाइडेंस की वजह से हिंदुस्तान की इकोनॉमी अभी भी स्ट्रांग चल रही है। प्रधानमंत्री मोदी साहब की गाइडेंस के अंदर कुछ बहुत अच्छे इनिशिएटिव्स हमने लिए, GST, digital India, startup India. आज देखिए हमारे स्टार्टअप्स की जो है क्या रिस्पेक्ट है, हमारे आईटी सेक्टर की क्या पोजीशन दुनिया में बनी हुई है। तो वो सब चीज़ें हिंदुस्तान को स्ट्रेंथ।
जीएसटी को लेकर विपक्ष हमेशा से सवाल खड़े करता रहा है, गब्बर सिंह टैक्स से नाम भी दिया गया है, उस पर हम बात करेंगे, लेकिन पर्दे के पीछे की कहानी क्या है आकाश जी? 2000 का Note Ban हुआ, एक तो इसे 2016 की नोटबंदी से सीधे कंपेयर किया जा रहा है, व्यापारियों की क्या स्थिति है? क्योंकि अगर अचानक से कोई बड़ा नोट सर्कुलेशन से बाहर हो रहा है तो सबसे ज़्यादा उसका जो इम्पैक्ट है वो उन्हीं लोगों पर पड़ता है जो व्यापार कर रहे हैं, जिन्हें अपने एम्प्लॉयज़ को पैसे देने हैं, तो उनकी स्थिति क्या है?
इसका मैं जवाब ऐसे दूंगा कि ये अभी के हालात की एक सर्जरी हुई है।
जी।
देखिए, जब भी किसी शरीर में कोई रोग होता है जो ठीक नहीं हो रहा तो सर्जरी होती है। सर्जरी या ऑपरेशन जैसे हम देशी भाषा में कहते हैं, उससे क्या होता है, एक बार दस पंद्रह दिन के लिए व्यक्ति जो है काम का नहीं रहता, उसे हॉस्पिटल रहना पड़ता है, फिर घर जाके भी आराम करना पड़ता है, कामकाज नहीं कर पाता, परिवार के लिए नहीं कमा पाता। लेकिन साथ ही साथ सर्जरी से क्या होता है, देसी भाषा का इस्तेमाल करूंगा, जो रसौली या फोड़ा शरीर में होता है वो हमेशा के लिए निकल जाता है। तो एक बार तो जो है व्यापार पे, खासकर जो है अनऑर्गेनाइज ट्रेड पे असर पड़ेगा। जो व्यापारी थे कन्वेंशनल, वो 2000 के नोट पे ट्रेड करते थे, उनको एक बार इम्पैक्ट पड़ेगा, पेमेंट्स फंस गई हैं लोगों की। लेकिन इससे क्या होगा, अल्टीमेटली इकोनॉमी साफ सुथरी और ट्रांसपेरेंट हो जाएगी।
आखिरी सवाल है आकाश जी, ऐसा नहीं है कि 2000 का नोट बहुत ज़्यादा चलन में था, एक टाइम था जब एटीएम से भी 2000 के नोट निकलना बंद हो गए थे, तो क्या ये ऐसा समझा जाए कि प्री प्लान था कि एक टाइम के बाद 2000 का Note Ban करना ही है? क्योंकि शक्तिकांत दास ने भी कहा था लाइफ साइकिल पूरी हो गई थी, जिस वजह से लेकर आया गया था 2000 का नोट, वो मंशा पूरी हो गई। तो पहले से प्लानिंग चल रही थी कि बस एक सर्टेन ऑफ टाइम के लिए ये नोट लेकर आया गया था।
देखिए, इसकी अगर हिस्ट्री में जाएं, 2016 में डीमोनेटाइजेशन हुई, एकदम करेंसी की डेफिशिएंसी हो गई, तो उस समय 2000 का नोट शायद एक स्टॉप गैप और एक टेम्प्रेरी अरेंजमेंट के लिए लाया गया, क्योंकि करेंसी की डेफिशिएंसी हो गई तो करेंसी तो चाहिए थी।
जी।
लेकिन अगर हम देखें तो मुझे नहीं लगता सरकार या RBI इसको लेके ज़्यादा कीन रहे हैं। 2018 से ही जो है ऑलमोस्ट इसकी प्रिंटिंग जो है कम कर दी गई थी, तो बहुत ज़्यादा कीननेस एज अ करेंसी इसके ऊपर RBI और सरकार की रही थी। अभी भी ये कहा जा रहा है क्योंकि एक नोट का लाइफ साइकिल चार पाँच साल का होता है, ज़्यादातर ये जो है चार पाँच साल से पुराने हो गए हैं, तो इस वजह से जो है क्लीन नोट्स की पॉलिसी अगर RBI की देखते हैं उसमें ये फिट इन नहीं होते। तो कहीं ना कहीं मुझे नहीं लगता कि सरकार या RBI बहुत ज़्यादा 2000 को नोट को लेके एक पॉजिटिव थे। शायद एक स्टॉप गैप था, एक टेम्प्रेरी अरेंजमेंट था, और टेम्प्रेरी अरेंजमेंट उस समय की एकदम नीड हुई, पैदा हुई तो इसलिए कर लिया गया। तो टेम्प्रेरी अरेंजमेंट को तो देखिए अल्टीमेटली विड्रॉ होना ही है। और अगर हम ज़्यादा से धीरे धीरे या अब तो कहूँ फास्ट स्पीड से ऑनलाइन की तरफ बढ़ते गए तो शायद करेंसी की रिक्वायरमेंट हमें और कम होती रहे। अब तो बड़ी बड़ी परचेजेज जो हैं ऑनलाइन हो रही है, बड़ी बड़ी से लेकर छोटी छोटी परचेजेज ऑनलाइन हो रही है, तो शायद करेंसी की ज़रूरत जो है हमें और कम हो जाए। और उसका फ़ायदा भी है, करेंसी प्रिंट होने में हमारा खर्चा भी आता है। और हमारे पड़ोस में एक ऐसा देश बैठा हुआ है जहाँ के लोग गलत काम करने को और करेंसी प्रिंट करने के लिए, इलीगल करेंसी प्रिंट करने के लिए, हमेशा काउंटरफीट करेंसी प्रिंट करने के लिए तैयार बैठे रहते हैं। पाकिस्तान के अंदर हमें पता है कि वो लोग हिंदुस्तान की करेंसी को काउंटरफीट तरीके से प्रिंट करने के लिए तैयार रहते हैं। उनका तो बहुत से लोग कुछ वहाँ बैठे हुए हैं जिनका टारगेट है हिंदुस्तान की इकॉनमी को नुकसान पहुँचाना। तो ऐसे में अगर हम ऑनलाइन की तरफ और तेज़ी से बढ़ जाते हैं, और मेरी ऑर्गेनाइजेशन आकाश डॉट इन का मानना है ये स्टेप भी ऑनलाइन एक्टिविटी को बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ाएगा। आज अगर यंगस्टर्स को देखिए आप ट्वेंटीज़ और अर्ली थर्टीज़ में, वो तो काम ही ऑनलाइन करते हैं। Even in my family I have observed both my sons, youngsters, techies, they are totally to online, they want to do everything on their laptop, और वो अच्छा ही साइन है इकोनॉमी के लिए। People like me still have some psychological blocks या पुरानी आदतें बनी हुई हैं टू कैरी करेंसी अलोंग। तो वो जो है कहीं ना कहीं बहुत अच्छी टैक्स कंप्लायंट सोसाइटी, बड़ी ट्रांसपेरेंट सोसाइटी, बड़ी प्रोग्रेसिव सोसाइटी, बड़ी ग्रोइंग सोसाइटी की तरफ हिंदुस्तान को ले जाएगा।
बिल्कुल, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है और इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा यही है कि ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़्यादा हो गई है। भ्रष्टाचार के खिलाफ लगातार मोदी सरकार लगी हुई है और इसलिए 2000 रुपये का नोट भी बैन करने का एक कदम सरकार की तरफ से उठाया गया है। RBI गवर्नर ने भी कहा है कि किसी भी तरीके की पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 30 सितंबर तक का समय है, आप अपने नोट आराम से जाकर बदलवा सकते हैं। अब इस बीच जो लोग सोना चांदी खरीद रहे हैं, सोने के दाम अगर बढ़ रहे हैं और सोने के लिए लोग इतने ज़्यादा इस समय उत्सुक हो रहे हैं कि 2000 के नोट निकाल रहे हैं उन्हें खरीदने के लिए, तो इतना पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। 30 सितंबर तक नोट बदलवा सकते हैं, बैंकों में भी जाकर बदलवा सकते हैं। इकोनॉमी पर और क्या कुछ असर पड़ेगा हम आगे भी आपको बताते रहेंगे। फिलहाल के लिए मेरे साथ इस शो में इतना ही। बाकी की तमाम ताज़ा खबरों के लिए आप बने रहिए Live Hindustan के साथ।